प्रियांका जी, केसी वेनुगोपाल जी, केल शर्मा जी, अविनाष पांडे जी, अजैराय जी, अराधना मिश्रा जी, प्रमोद तिवारी जी, पंकज तिवारी जी, प्रदीप सिंगल जी, दीपक सिंग जी, शत्रुगन सोनकार जी, विरेंद्र यादव जी, शाम सुंदर भारती जी राहुल लोदी जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के लीडर और हमारे प्यारे कार्य करता अमेठी के राइबरेली के मैं आपको दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आपने इतनी महनत की और राइबरेली में और अमेठी में आपने और राइबरेली अमेठी की जनता ने और सब नेताओं ने मिलकर कॉंग्रेस पार्टी की जीत करवाई इस बार जैसे प्रियंका ने कहा कॉंग्रेस पार्टी राइबरेली में अमेठी में उत्तर प्रदेश में बाकी हिंदुस्तान में एक होकर लड़ी और मैं समाजवादी पार्टी को कहना चाहता हूं कि इस चुनाव में उत्तर प्रदेश में आपका हर एक कार्यकरता कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता से मिलकर एक साथ लड़ा मैंने सोचा कि ये क्यूं हुआ कि पहली बार मैंने देखा कि इंडिया गटबंदन अलग-अलग पार्टियां कॉंग्रेस का हर कार्य करता समाजवादी पार्टी का हर कार्य करता डीमके का हर कार्य करता एक साथ खड़े होके लड़ गए पहले अलायंस होता था एक साथ चुनाव लड़ते थे मगर शिकायत आती थी कि भाईया यहां उन्होंने मदद नहीं की वो शिकायत करते थे यहां आपके लोगोंने मदद नहीं की मगर इस बार सारे के सारे एक बन के मैं आपको बताऊं एक इंच पीछे नहीं हटे हर प्रदेश में तमिल नाडू, उत्तर प्रदेश हर जगे मनिपूर राजिस्तान करनाटक, तलंगाना एक हो गए और मैंने सोचा यह हो क्यू रहा है यह हो क्यू रहा है इसका कारण क्या है इसके दो-तीन कारण है सबसे पहला कारण जो देश की आत्मा को समझ आ गया कि नरेंद्र मोदी जी अमिट शाजी हिंदुस्तान के सम्विधान को खतम करने की कोशिश कर रहे है जो हिंदुस्तान की नीव है उससे वो खिलवार कर रहे है इसलिए पूरा देश एक साथ खड़ा हो गया दूसरी बार दो हजार चौदा में हिंदुस्तान की राजनेती में एक बदलाव आया पहली बार हमने देखा कि प्रधान मंत्री खुल कर हिंसा और नफरत की राजनेती कर रहे थे और ये हिंदुस्तान की संस्कृती और हिंदुस्तान के धर्मों के खिलाफ है और रास्ता मैं बताना चाहता हूं और मुझे बहुत गर्व है कि रास्ता राइबरेली अमेठी और उत्तर प्रदेश ने दिखाया है उत्तर प्रदेश की जनता ने नफरत के खिलाफ हिंसा के खिलाफ अहंकार के खिलाफ गबा कर वोड़ती आए 2014 में राजनेती एक और तरह बदली पहली बार हमने देखा कि राजनेती 20-25 लोगों के लिए की जा रही है जनता के बीच में नफरत फिलाते हैं और फिर पूरा का पूरा फाइदा दो-तीन अरब पतियों को पकड़ा देते हैं तो वोट किसान ने दिया मजदूर ने दिया बेरोजगार युवा ने दिया माताओं बहनों ने दिया सबने मिलकर इस राजनेती के खिलाफ वोट दिया है अब हमारे उपर एक बहुत बड़ी जिमेदारी पड़ती है सबसे पहले कॉंग्रेस पार्टी के नेता कार्यकरता MLA, MP जो भी है अहंकार के शिकार नहीं होंगे दूसरी बार आप सोचिए हमारा परिवारिक रिष्टा है राजनेती में सबसे पुराना रिष्टा आपके और हमारे बीच में है ये रिष्टा सो साल पहले राई बरेली और अमेठी के खेतों में शुरू हुआ था जब अंग्रेजों के खिलाफ यहां किसान अंदोलन हुआ जवालना नहरू जी आए राई बरेली अमेठी उत्तर प्रदेश के किसान लड़े थे और उस समय भी बदलाव राई बरेली के किसानों ने किया था अमेठी के किसानों ने किया था अमेठी राइबरेली के युवाउं ने किया था और इस बाहर भी आपने फिर से वो ही काम किया है किशोरी शर्मा को किशोरी शर्मा जी को अमेठी में मुझे यहां राइबरेली में उत्तर प्रदेश में इंडिया गडबंदन और कॉंग्रेस पार्टी के सांसदों को आप लोगों ने जिताया है महौल आपने बनाया है पूरे देश में महौल आपने बनाया है आप अपनी शक्ति समझो पूरे देश की राजनेती आपने बदल दी है आपने देखा होगा पहले नरेंद्र मोधी जी कह रहे थे मैं नहीं हूँ भगवान मुझे ओर्डर देते हैं मैं काम नहीं करता भगवान मुझे ओर्डर देते हैं मैं करता हूँ पता नहीं कैसे भगवान है उनके 24 घंटा अधानी जी और अंबानी जी की मदद करवाते है मगर आपने फोटो देखी होगी कि नरेंद्र मोधी जी समविधान को ऐसे पकड़े थे यूँ कर रहे थे ना देखा आपने ये आपका काम था ये आपने करवाया है देश के प्रधान मंत्री को आपने मैसेज बेजा है कि समविधान को आपने चुआ तो देखो हम आपके साथ क्या करते है अब अब देखिए अब ये भी मत सोचिए कि काम खतम हो गया है ये अभी काम शुरू हुआ है ये शुरुवात है हिंदुस्तान ने मैसेज भेजा है कि हमें नरेंद्र मोदी जी का विजन अच्छा नहीं लगता हमें नफरत नहीं चाहिए हमें इंसा नहीं चाहिए हमें महबत की दुकान चाहिए और हमें नया विजन चाहिए देश के लिए और अगर देश को निया विजन देना है तो भाईयों और बहनों उत्तर प्रदेश से ही देना होगा और उत्तर प्रदेश ने मेसेज दिया है कि इंडिया गडबंदन समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी को हम चाहते हैं कि देश में चाहते हैं और उत्तर प्रदेश में भी हम चाहते हैं तो काम क्या है मैं आपको बताता हूँ सबसे पहला काम जहां भी ये नफरत फैलाते हैं नफरत के बाजार में हमें मुहबबत की दुकान खुलने हैं आपने देखा भाईयों और बहनों अयोधिया की सीट हार गए राम मंदिर बनाया उसमें इनागरेशन में एक गरीब व्यक्ति आपने नहीं देखा होगा एक किसान नहीं था एक मजदूर नहीं था एक पिछड़ा नहीं था एक दलित नहीं आदिवासी राश्ट्रपती से कहते हैं तुम यहां नहीं आ सकती और आपने वहां पे देखा अदानी जी खड़े थे अंबानी जी खड़े थे देश के अरब पती खड़े थे पूरा बॉलिवुड खड़ा था क्रिकेट की टीमें खड़ी थी मगर एक गरीब व्यक्ति नहीं खड़ा तो जवाब अयोदिया की जंता ने भी दिया है जान बचा के निकले हैं प्रधान मंत्री और मैं आपको कहता हूँ और बेहन से कह रहा हूँ अगर ये लड़ जाती वारा नसी में अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री दो-तीन लाख वोटों से वारा नसी का चुनाव हार जाती है मैं ये बात अहंकार से नहीं कह रहा हूँ मैं ये इसले कह रहा हूँ क्योंकि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को हिंदुस्तान की जंता ने मेसिज दिया है ये आपकी जो राजनेती है हमें अच्छी नहीं लगी हम इसके खिलाफ है हम नफरत के खिलाफ है हम हिंसा के खिलाफ है हम मुपत का देश चाहते है हम प्रगती चाहते है हम बेरोजगारी के खिलाफ है आपने दस साल इस देश में बेरोजगारी फैलाई नफरत फैलाई हिंसा फेलाई और हिंदुस्तान की जंता ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को जवाद दिया है और शुरुआत और शुरुआत आपके दिल में हुई थी तो बदलाव आप लाए हैं तो दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ आने वाले समय में मैं चाहता हूँ कि जो सचे मुद्धे हैं देश के सामने बेरोजगारी का मुद्दा, महंगाई का मुद्दा, किसानों का मुद्दा, मजदूरों का मुद्दा ये मुद्दे उठाई जाएं और गरीबों की मदद करने की पॉलिटिक्स हो, राजनेती हो, अगनी वीर, अब भाइया, मैं आपको बता रहा हूँ, अब हमारे पास पारलिमन्ट हाउस में सेना बैठी हुई है, सेना बैटी हुई है इस बाहर हमारी पूरी कोशिश होगी ओपोजिशन में बैटे हैं मगर अगनीवीर को ओपोजिशन में रद करने की कोशिश करें तो आपने हमें इतनी शक्ति दी और ये सिरफ आपने ये आपने राजनेतिक डिसिजन नहीं लिया है ये आपने जो वोट दिया है और राई बरेली के हर एक वियक्ति ने जो दिया है ये राजनेतिक डिसिजन नहीं था ये मोहबत का डिसिजन था और इस बात को मैं जिंदगी पर नहीं भूलने वाला हूं अमेटी की जनता से भी कहना चाहता हूं मैं राई बरेली का सांसद हूँ मगर जो मैंने आप से कहा था जो भी राई बरेली में होगा वो अमेठी में भी होगा तो आप सब को मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने हिंदुस्तान की राजनेति बदल दी आपने प्रधान मंत्री को ऐसे करवा दिया और आपने पूरे देश को मेसेज दिया कि हम नफरत के खिलाफ हैं महबत की दुकान खोलेंगे और देश की राजनेति बदलेंगे धन्यवाद जै हिंद जै उत्तर प्रदेश